नोटिस आया हुआ है, क्या मेरे को लोक अदालत में जाना चाहिए? लोक अदालत में किया क्या जाता है? आपको जाना जरूरी नहीं है, लेकिन अगर आप वहां पे जाएंगे तो आपको फायदा ही होगा, नुकसान नहीं होगा, कोई जेल नहीं होगी, कोई कुछ नहीं होगा। लोक अदालत में आप अगर क्रेडिट कार्ड के डिफॉल्टर हैं या फिर आप लोन के डिफॉल्टर हैं तो आपके कर्जों को हो सकता है अच्छे अमाउंट में Settelment कर दें और आपका पिछला जो भी नोटिस आया है या जो भी जेल या जो भी कानून का आप लोगों को बताया गया है वो सारी चीजें वहीं पे खत्म हो जाएगी। लोक अदालत की तारीख जो आप लोगों को दिसंबर 2023 में आई हुई है, 9 तारीख बारहवां महीना 2023 को, यानी कि शनिवार का दिन मेरे ख्याल से पड़ेगा, और आप लोगों के लिए लोक अदालत की लास्ट इस साल की तारीख होगी। आप लोगों को पता है ना कि साल में 4 तारीख पड़ती है, डेट ऑफ national lok adalat, राष्ट्रीय लोक अदालत की, जो कि पहला फरवरी में था, दूसरा अपना मई में था, तीसरा सितंबर में था और ये फाइनल जो चौथा है ये अपना दिसंबर में 9 तारीख को। आप लोगों को जो लोक अदालत की नोटिस मिली है, आखिर लोक अदालत होता क्या है और नोटिस बैंक आपको क्यों भेजता है? तो लोक अदालत जो है, लोक अदालत क्या है दोस्तों, ये टॉपिक सबसे पहले आप लोगों को पता चलना चाहिए कि जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है कि लोक अदालत यानी कि आपसी सुलह से बातचीत करने की एक प्रणाली, ठीक है ना। यानी कि दो पक्षों के बीच जब लड़ाई होती है, विवाद होता है, तो उन प्रॉब्लम को आपस में ही बैठ के उसका सॉल्यूशन करना। आप समझ सकते हैं यहाँ पे आप लोगों के लिए केवल बैंक की सिस्टम को लोक अदालत में नहीं लाया जाता है। बिजली का बिल का अगर विवाद है आपका, आपने कोई मोटर व्हीकल एक्ट के थ्रू कोई चालान वगैरह कटवा लिया है, पानी का बिल रह गया, यानी कि नॉन ऑफेंस वाले जितने भी केसेस होते हैं, सिविल के जो मैटर होते हैं, वो हो सकता है कि आपसी बात विवाद से उनका सोल्यूशन हो जाए, इसलिए इसका निर्माण किया गया है। और लोक अदालत हर बात विवाद को Settelment कर देता है। यहाँ पे दो पक्ष होते हैं, एक पक्ष वादी होता है, एक प्रतिवादी होता है। यहाँ पे आपके शहर के गणमान्य व्यक्ति जिसकी बात आप दोनों पक्ष वाले मान लें या रिटायर्ड जज होते हैं, वहां पे आप लोगों के फैसला करते हैं। उस फैसले के बाद अगर आप मान गए तो वहीं पे अगर पैसों का लेन देन है तो वहां पे देके खत्म हो सकता है। क्रेडिट कार्ड का Settelment है तो वहीं पे आप पेमेंट देके खत्म कर सकते हैं। पर्सनल लोन हो, क्रेडिट कार्ड हो, अनसिक्योर्ड लोन हो, आपने जिस भी चीज का टॉपिक को वहां पे आपने फाइल किया या आपको नोटिस आया, आप जाइए वहां पे उस पक्ष का वकील होगा, आप होंगे और वो जज होगा जो कि गणमान्य व्यक्ति हो सकता है, रिटायर्ड जज हो सकता है, वो आपके लिए फैसला करेंगे। यहाँ पे एक बात ध्यान देने वाली बात है कि अगर आपको फैसला पसंद आ गया तो वहीं पे आपका मामला रफा दफा हो जाएगा। तो लोक अदालत यही होता है, ये अवधारणा है कि दो लोगों के बीच आपसी सुलह बातचीत प्रणाली को समझौता करके खत्म कर देना। तो लोक अदालत में जो होता है, सबसे बड़ी बात होती है भाई कि इसमें निपटान प्रक्रिया क्या होती है। कोई भी व्यक्ति जन उपयोग सेवाओं को लेकर हुए विवाद के निपटारे के लिए व्यक्तिगत रूप से स्थायी लोक अदालत के समक्ष सादा प्रमाण पत्र दे सकता है। आप समझ सकते हैं ना कि मैंने आपको बोली कि व्यक्ति की जन उपयोगी सेवाएं, बिजली का बिल, पानी का बिल, ट्रैफिक का चालान, क्रेडिट कार्ड, पर्सनल लोन, ये सारे जो है सिविल के विवाद हैं। और ये सारी चीजों में अगर प्रॉब्लम आपके साथ हुई है, बैंक ने धोखाधड़ी की, किसी ने आपके साथ फ्रॉड कर लिया, पानी का बिल ज्यादा आ गया, आपने कहा चालान कट गया, ज्यादा आ गया, तो आप ये सारी बातों को वहां पे सफेद पत्र यानी कि ब्लैंक पेपर पे लिख के अपने पक्ष को रख सकते हैं। सामने वाला पक्ष भी अपनी बातों को रखेगा और यहाँ पे फाइनली आप लोगों का जो होगा ना वो Settelment ही होगा, चाहे किसी भी चीज का होगा। अब मान लीजिए एक लाख का क्रेडिट कार्ड है और आप लोग वहां पे गए, आपने अपनी सारी परेशानी बताई, आपने अपना पक्ष रखा, आपने जो जो पैसा पेमेंट किया वो सारा आपने लीगल रख दिया, यानी कि एक लाख का क्रेडिट कार्ड था, आप ऑलरेडी पचास हजार भर चुके हैं और अब बैंक आपसे फिर दो लाख मांग रहा है, तो आप वहां पे अपना पक्ष रख के उसको दस हजार पांच हजार जो भी है आप रख सकते हैं। तो इस प्रकार आपका समझौता वहां पे पंद्रह परसेंट दस परसेंट इवन पिछले मैं क्या बताऊं मेरे क्लाइंट का पांच परसेंट में Settelment हो गया, क्योंकि ऑलरेडी उसने सत्तर से अस्सी परसेंट पहले भी बैंकों को भर रखा था। तो लोक अदालत जो होता है वो आपको आपके पक्ष को सुन के, दूसरे पक्ष को सुन के आप लोगों के बीच सौहार्दपूर्ण से समझौता करा देता है और आप वहां पे अपने पैसों को देके उस चीज को खत्म कर सकते हैं। इसको ऐसे रूप में ले सकते हैं, ऐसा अदालत जहां ना वकील की जरूरत थी ना आपका फीस लगता है, और इसको ही लोक अदालत कहा जाता है। लोगों के बीच लोगों के द्वारा लोक अदालत लगाई जाती है और साल में चार बार हर तीन महीने पे लगता है। जैसा कि मैंने आपको शुरू में बताया कि इस साल चार बार लगा है और ये नौ तारीख को जो लगेगा ये लास्ट होगा इस साल का। अगला लोक अदालत हो सकता है कि नेक्स्ट ईयर फरवरी में 2024 में लगे। दोस्तों लोक अदालत का फायदा भी होता है, आप लोगों को पता है। आप लोगों को जब नोटिस आ जाती है तो आप लोग डर जाते हैं, घबरा जाते हैं, तो आप लोगों को लोक अदालत में जो फैसला करना है या करवाना है या कैसे जाना है वो सारी बातें तो हम करेंगे, लेकिन लोक अदालत में आपको जाने के फायदा क्या क्या हो सकते हैं। दोस्तों लोक अदालत में जब आप जाते हैं तो आपको वकील के ऊपर खर्च करना नहीं पड़ता है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि आपको व्हाइट पेपर पे अपनी परेशानी लिख के आपको बस अपने केस को वहां फाइल करना होता है। वैसे तो ज्यादातर आपको बैंक की तरफ से नोटिस आ जाता है कि भाई हमने तुम्हारे खिलाफ केस फाइल किया, तुम आओ इस तारीख को, तो आपको वहां पे व्हाइट पेपर पे ही अपनी पक्ष लिखना है और बात को सामने वालों को समझाना है और आपको जाना है अगर नोटिस आया है तो। कोर्ट फीस नहीं लगती है, किसी पक्ष को यहाँ पे सजा नहीं होती है। लोक अदालत में आप लोगों को एक बात बताऊं कि आपको यूं नहीं कि आप वहां गए बैंक वाले पकड़ के आपको जेल करवा देंगे, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। लोक अदालत में जब आप जाते हैं तो वहां पे बातचीत के द्वारा हल किया जाता है, ठीक है ना, बातचीत के द्वारा ही मामलों को हल किया जाता है। देखिए वहां पे भी जो लोग बैठे हुए होते हैं वो चाहते हैं कि हमारे देश की अदालत में इतनी लंबित मामले जो पड़े हुए हैं, लोगों का टाइम समय बर्बाद कर रहे हैं, ये सब चीजों को यहाँ सुलझा लिया जाए तो ज्यादा बेटर होगा। अब आपने बैंक के क्रेडिट कार्ड लिए, पर्सनल लोन लिए, पेमेंट नहीं हो पाई है, कोई फ्रॉड हो गया है, तो यहाँ पे जाके आप अपने विचारों को रखेंगे तो लोगों को देखिए जो लोग वहाँ बैठे हुए हैं वो हर तीन महीने में आप लोगों जैसी समस्या को सुनते हैं, समझौता करवाते हैं। कोर्ट कचहरी में वो लोग रहते हैं, उनको नॉलेज होता है कि भाई यहाँ पे क्या क्या चीजें हो सकती हैं, तो वहां पे जो जज है, जो भी फैसला सुनाने वाले आपकी मदद ही करेंगे, मामला तुरंत निपट जाता है। ये भी आपका फायदा है कि आप लोक अदालत में गए, आपका नंबर आया, आपने बातचीत किया और आपने अगर एक एग्री हो गए तो मामला खत्म हो गया। सभी लोगों को आसानी से न्याय मिल जाता है। आप लोगों को पता ना, लोक अदालत जैसा मैंने आप लोगों को बताया कि सिविल के मामले या वो मामले जिसमें आप लोग अपराधिक मामले भी लड़ाई झगड़ा हो गया, ये सारी चीज हो गया, अगर आप वाद विवाद के माध्यम से उसको सेटल करना चाहते हैं तो वहीं पे आपको न्याय मिल जाएगा। और लोक अदालत का फैसला जो दोस्तों अंतिम होता है, ठीक है ना। अगर आप एग्री हो गए तो वो फैसला अंतिम हो जाएगा, या फिर डिसएग्री हो गए तो फिर आगे आप जा सकते हो, लेकिन आप एग्री हो गया तो फिर वो फैसला वहीं पे आप लोगों के लिए खत्म हो गया। और अब आपको ना तो बैंक वाले, मान लीजिए Settelment कराया, बैंक वाले कभी कॉल नहीं करेंगे, कोई बैंक का रिप्रेजेंटेटिव कॉल नहीं करेगा, कोई रिकवरी वाला कॉल नहीं करेगा, और आपका जो अमाउंट पे वो सेटल हुआ वो पैसा आपको वहां पे देके मामले को खत्म कर देना है। ये सारी बातें आप लोगों को लोक अदालत के फायदे के रूप में मिलती है। तो ये सारी चीजों देखते हुए अगर आप लोक अदालत जाते हैं, नोटिस आया हुआ है, तो आप लोगों को लोक अदालत में जाके अपने मामलों को खत्म कर देना चाहिए। बहुत सारे लोग टाइम बर्बाद करते हैं, हम ऐसे कर लेंगे वैसे कर लेंगे। दोस्तों ऐसा कुछ नहीं होता है। विवाद निपटाने के लिए सुलहात्मक तरीके, लोक अदालत की कानूनी पवित्रता, समझ रहे हो ना, वहां पे जो लोग बैठे हुए हैं आपकी बातों को सुनेंगे, यूं नहीं कि भाई वो वकील किया उसने फीस लिया आपको फंसा के रख दिया, ऐसा कुछ भी नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे आपकी कोई फीस नहीं लगनी है। और जो भी कर रही है कानून सरकार द्वारा ही लोक अदालत का निर्माण किया गया है, तो वो आपकी हेल्प ही करने के लिए इसका आयोजन करते हैं, ठीक है ना। मुख्य धारा की कानूनी प्रणाली का एक ये पूरक रूप होता है। नोटिस आया हुआ है, क्या मेरे को लोक अदालत में जाना चाहिए? तो लोक अदालत डिफॉल्ट कर्जदारों को कम भुगतान करने पर समझौता करने का एक अवसर देता है, प्रदान करता है, लेकिन इसमें शामिल होना आपका अनिवार्य नहीं है। लोक अदालत में समझौता अंतिम होता है और वह पहले के सभी मामलों को रद्द कर देता है। समझ गए ना बात को? यानी कि आपको जाना जरूरी नहीं है, लेकिन अगर आप वहां पे जाएंगे तो आपको फायदा ही होगा, नुकसान नहीं होगा, कोई जेल नहीं होगी, कोई कुछ नहीं होगा। लोक अदालत में आप अगर क्रेडिट कार्ड के डिफॉल्टर हैं या फिर आप लोन के डिफॉल्टर हैं तो आपके कर्जों को हो सकता है अच्छे अमाउंट में Settelment कर दें और आपका पिछला जो भी नोटिस आया है या जो भी जेल या जो भी कानून का आप लोगों को बताया गया है वो सारी चीजें वहीं पे खत्म हो जाएगी। तो ये आपके लिए फायदे की चीज है, नुकसान की चीज नहीं है। जो लोग पूछते हैं कि मुझे लोक अदालत जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए, भाई जाना जरूरी नहीं है, लेकिन जाओगे तो आपको फायदा होगा, नुकसान नहीं होगा।